Great good morning to all. मैं तमाम विद्यार्थियों का और तमाम दर्शकों का इस मगध पुत्र यूट्यूब चैनल में अभिनंदन करता हूं। My dear friends, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि क्या है सिविल सर्विसेज परीक्षा या what is civil services examination. तो सिविल सर्विसेज जो है एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम है जो कि यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। इस परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों को देश के ऑल इंडिया लेवल पे विभिन्न विभिन्न जो सेंट्रल गवर्नमेंट की सर्विसेज हैं उसमें उन्हें भेजा जाता है या सर्विस अलॉट की जाती है। तो यूपीएससी जो है एक कमीशन है, एक आयोग है, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन, जिसके अंतर्गत जो है यह कंपटीशन सिविल सर्विसेज का कह सकते हैं कि आयोजित किया जाता है। और मुख्यतः जो है इसमें कह सकते हैं तीन स्टेजेस होते हैं, तीन फेजेस कह सकते हैं। पहला है प्रारंभिक परीक्षा, दूसरा मुख्य परीक्षा और तीसरा साक्षात्कार। Preliminary examination, Mains Examination और Interview, ये तीन स्टेज से गुजरकर कह सकते हैं विद्यार्थी विद्यार्थियों का जो है चयन होता है। तो इसमें जो है सिविल सर्विसेज का कह सकते हैं करेज ऑल ओवर इंडिया में अधिक है, इसे मदर ऑफ ऑल एग्जामिनेशन कहा जाता है। कह सकते हैं one of the prestigious government service है ये। और ये कह सकते हैं कि अंग्रेजों के ज़माने से चला आ रहा और इसे कह सकते हैं पूरे शासन व्यवस्था का या फिर पूरे राष्ट्र का इसे स्टील फ्रेम का नाम दिया गया है, स्टील फ्रेम। तो इसकी महत्ता और इसके इंपॉर्टेंस, इसके सिग्निफिकेंस आप इस चीज़ से ही समझ सकते हैं। तो इसमें जैसे विभिन्न पद हो गए, जैसे IAS Indian Administrative Service, IPS Indian Police Service, IFS Indian Foreign Service, Revenue Service, Railway Service. इसमें हर एक सेक्टर में जो ऑल इंडिया लेवल के कर्मचारी होते हैं ए ग्रुप के, वो इसमें जाते हैं। तो ये कह सकते हैं कि जो हम लोगों के डिस्ट्रिक्ट में जो कलेक्टर्स होते हैं वो इसी सर्विस से कह सकते हैं चुनकर उन्हें जैसे पहले एसडीएम बनते हैं फिर डीएम बनते हैं। तो कह सकते हैं कि यह यूपीएससी के द्वारा कंडक्ट कराया जाता है। इसका तीन स्टेज होते हैं और ये विभिन्न विभिन्न जो है सेवाओं में कह सकते हैं अपनी जो है सर्विस प्रोवाइड करते हैं। तो इसके कुछ तीन स्टेजेस के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। जैसे Preliminary Examination हो गया, तो सिविल सर्विसेज Preliminary Examination में मुख्यतः दो पेपर होते हैं, एक जीएस का और एक सी सेट का। तो जीएस पेपर जो होते हैं वो कह सकते हैं मेरिट लिस्ट कह सकते हैं जिससे आता है मेंस के लिए। इसका जो है फाइनल मेरिट लिस्ट में इसका मार्क्स नहीं जुटता, लेकिन मेंस के लिए जो है आप जैसे कह सकते हैं कि प्रारंभिक परीक्षा या Preliminary Examination जो है वो फर्स्ट डोर है, पहला दरवाजा है जिसे पार करने के बाद जो है आप मेंस के लिए क्वालिफाई करते हैं। हालांकि मेंस में इसके जो मार्क्स है वो ऐड नहीं होते, कैलकुलेट नहीं होते, लेकिन इसमें क्वालिफाई करना आवश्यक है और इसी से मेरिट लिस्ट इसी मेंस जी एस वन के पेपर से आपका जो कह सकते हैं कि मेरिट लिस्ट के आधार पर आप मेंस के लिए क्वालिफाई करेंगे। लेकिन जो इसका प्री का और प्रारंभिक परीक्षा का जो दूसरा पेपर है सी से, it only qualifying in nature, इसमें बस पास करना होता है, तैंतीस परसेंट जो है मार्क्स ले आइए, इसमें पास कर जाएंगे। तो इसका कह सकते हैं कि इसमें कंप्रहेंसिव पैसेज वगैरह, एनालिटिकल बेस्ड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, कुछ रीजनिंग होते हैं, तो इसमें इसके मार्क्स जो हैं वो प्रारंभिक परीक्षा में भी नहीं जुटते। तो ये चीज़ हो गया। तो फर्स्ट डोर या फर्स्ट स्टेज से पार करने के बाद जब आप सेकेंड स्टेज में पहुंचेंगे जो कि Mains Examination है, तो Mains Examination में कह सकते हैं कुल नौ पेपर होते हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला एक इंग्लिश कंपलसरी, इंग्लिश कंपलसरी और एक और हमें लैंग्वेज पेपर को चुनना होता है, जैसे गुजराती, मराठी, मलयालम, मैथिली, हिंदी, उर्दू जो भी है, तो दो हमें लैंग्वेज पेपर में अपीयर होना पड़ता है। इन दोनों language paper qualifying in nature है। ये मेंस के जो फाइनल मेरिट लिस्ट है उसमें इसका नंबर, नंबर जो है ऐड नहीं किया जाता। अगला पेपर है एसे, उसके बाद चार जीके जीएस का पेपर होते हैं और दो ऑप्शनल। कुल कितने पेपर हो गए? दो, अ, लैंग्वेज पेपर, एक एसे तीन, चार जो है जीके जीएस का, चार तीन सात, और एक ऑप्शनल सब्जेक्ट हमें चयन करना होता है जिसके दो पेपर होते हैं, यानी कुल नौ पेपर हो गए। और अंत में जो फाइनल स्टेज है, जो फाइनल डोर कह सकते हैं, वो है साक्षात्कार, Interview। Interview कह सकते हैं से हमें गुजरना होता है और Interview में है पास करने के बाद विद्यार्थियों को रैंक के आधार पर, मेरिट लिस्ट के आधार पर जो उन्हें सर्विस एलोकेट किया जाता है। तो ये सब कुछ मूलभूत जो बेसिक इंट्रोडक्शन है at a glance UPSC Civil Services Examination का। और इसके अगले वीडियो में हम लोग बताएंगे ये कितने कितने मार्क्स के कह सकते हैं ये कंटेन करते हैं और कुल कितने मार्क्स की परीक्षाएं होती हैं और फिर इसके प्रिपरेशन या फिर इसकी स्ट्रैटेजी और अन्य सारी related information, uh, UPSC Civil Services Examination से संबंधित। आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे Like.Share and Subscribe करना ना भूलें। Thank you, have a great.